हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग UP Police Constable RE Exam 2024 में पूछा सकने वाले जीके जीएस करंट अफेयर्स व हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन हमारे आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले प्रश्नों के टॉपिक्स, प्रश्नों के लेवल व प्रश्नों के ट्रेंड्स, इसके अलावा दोस्तों आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को पूरी तरह से एनालाइज करके बनाया गया एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि UP Police Constable के री एग्जाम में आप लोग अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के नए निदेशक कौन बने हैं? करंट का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के नए निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा प्रवीण सूद। अब चूंकि दोस्तों करंट से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है तो इस टॉपिक से जितने भी प्रश्न बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा आप लोग, सारे क्वेश्चन सिलेक्ट रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में अंडर 19 एशिया कप 2023 का खिताब किस टीम ने जीता? करेक्ट आंसर होगा बांग्लादेश की टीम ने। सुपर क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में विश्व बैंक के चौदहवें अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर होगा अजय बंगा को। सारे सुपर क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय परीक्षण एजेंसी यानी कि एनटीए, नाम आप लोग सुने होंगे एनटीए का, जो कि बहुत सारे एग्जाम्स को कंडक्ट करवाती है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इसका पूरा नाम है। पूछा जा रहा है कि नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा सुबोध कुमार। अगला क्वेश्चन है हमारा, सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो नितिन अग्रवाल हैं। पूरी तरह से रिवाइज कीजिएगा दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के ट्रेंड में रहेंगे। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा 18 दिसंबर को। करंट रिलेटेड है, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया? करेक्ट आंसर होगा 24 दिसंबर को। ये भी करंट रिलेटेड है। अगला क्वेश्चन हमारा, हाल ही में विजय हजारे ट्रॉफी 2023 किस टीम ने जीता? करेक्ट आंसर होगा हरियाणा की टीम ने। नेक्स्ट है, हाल ही में राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसे चुना गया? करेक्ट आंसर होगा भजन लाल शर्मा को। किन्हें? भजन लाल शर्मा को। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, भारत का पहला वेटलैंड शहर कौन सा बनेगा? तो उदयपुर राजस्थान है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जैक्ट लोकेशन भी डाल दिया गया है, ध्यान रखेंगे ताकि ऑप्शन में अगर उदयपुर ही आए तो आपके क्वेश्चन ना ही मिस हो और ना ही आप लोगों को तुक्का लगाना पड़े। अगला क्वेश्चन है रिपीटेड, राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा 24 दिसंबर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के अठहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो कौस्तुभ चटर्जी हैं। कौन है? कौस्तुभ चटर्जी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट है दोस्तों, किस राज्य में भारत की पहली हाइड्रोजन संचालित ट्रेन चलाई जाएगी? तो हरियाणा में। कहाँ पे? हरियाणा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो रूस के द्वारा किया जाएगा। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है दोस्तों? ध्यान दीजिए आप लोग, जरा बताने का प्रयास कीजिए, कॉमन सेंस लगाइए। जब हमारा चंद्रयान थ्री चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर लॉन्च हुआ था तो हमारे देश के प्रधानमंत्री कहाँ थे? जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका थे। ब्रिक्स का ही सम्मेलन चल रहा था और वहीं से उन्होंने इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ को बधाई दी थी। तो ध्यान रखेंगे, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में की गई। अगला क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में किसे गवर्नर ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो शक्तिकांत दास हैं। हाल ही में जीडी का एग्जाम आप लोग जानते हैं, लगभग सभी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे जो यहाँ से बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने वन्य जीव संरक्षण पुरस्कार 2023 जीता है? तो वह आलिया मीर हैं। नेक्स्ट, जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ? तो हिरोशिमा जापान में किया गया। एग्जैक्ट लोकेशन यहाँ पर भी डाल दिया गया है, हिरोशिमा, ध्यान रखेंगे, ऑप्शन में ये आ सकता है। अगला है, हाल ही में बाईसवें विधि आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी हैं। सुपर क्वेश्चन है, डबल स्टार कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी, फुल फॉर्म में ध्यान रखेंगे, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अरुण कुमार मिश्रा है। नेक्स्ट है संघ लोक सेवा आयोग, नाम आप लोग सुने हैं यूपीएससी का, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? डॉक्टर मनोज सोनी हैं। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी कि सीबीआई के नए निदेशक कौन बने हैं? वो प्रवीण सूद हैं। वह हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? डॉक्टर अरविंद पनगड़िया हैं। चारों के चारों सुपर क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा आप लोग। तो ये थे दोस्तों करंट के क्वेश्चन जो अब तक हम लोगों ने एक साथ कवर किए हैं। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर हमारा लगा हुआ दोस्तों। आपके उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल के पाठ्यक्रम जिसमें आपका जीके, जीएस यानी कि आपका जनरल साइंस, करंट अफेयर्स, आपका यूपी स्टेटिक और यूपी करंट व सामान्य हिंदी, इनके पाठ्यक्रम को अच्छे खासे ढंग से प्रिपेयर किया गया है टोटल 40 पीडीएफ के जरिए। बिल्कुल अपडेटेड है सब दोस्तों सब कुछ। पेड फीस इसकी हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने है, जहां पे आप लोग दोस्तों मैसेज कर कर पीडीएफ ले सकते हैं। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन हमारा क्या है, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा सोडियम क्लोराइड। अब क्वेश्चन कहाँ से आया हुआ है? जी जनरल साइंस से आया हुआ है, यानी सामान्य विज्ञान से। तो इस टॉपिक से जितने मोस्ट हमारे क्वेश्चंस बनते हैं जो कि आपके सभी वनडे एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं, रिपीट होते रहते हैं, इजी टू मॉडरेट जिनका ट्रेंड है, हाईलाइटेड है, उन सभी प्रश्नों को हम लोग एक साथ कवर करेंगे। ध्यान देंगे आप लोग। चलते हम लोग पहले क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन है दोस्तों, खाना पकाने वाले सोडे का रासायनिक नाम क्या है? करेक्ट आंसर होगा सोडियम बाइकार्बोनेट। ध्यान रखेंगे, यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होना चाहिए कि साधारण नमक का अलग होगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा खाना पकाने वाले सोडे ये सारे अलग अलग होते हैं। अभी और धावन सोडा ये सारे हम लोग सॉल्व करेंगे तो काफ़ी कंफ्यूजन होती है, इसलिए एक ही सेट में सारे दोस्तों हम क्वेश्चन यहाँ पे कवर कर दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्र के पानी में सबसे अधिक लवण कौन सा है? तो सोडियम क्लोराइड है, पूरी तरह से ध्यान देंगे। नेक्स्ट, रबड़ को कड़ा करने के लिए किस पदार्थ को मिलाया जाता है? तो सल्फर को। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी और मजबूत हड्डी कौन सी है? तो फीमर है। कभी कभी जांघ की हड्डी भी ऑप्शन में आता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक गैस कौन सी है? तो कार्बन डाइऑक्साइड है, इसका भी बहुत महत्व है, ध्यान रखिए। सूर्य के प्रकाश से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो विटामिन डी है। कौन सा? Vitamin D. Next है, अदरक का कौन सा हिस्सा खाया जाता है? तो तना है। आलू का कौन सा हिस्सा खाया जाता है? ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, दौड़ लगाते समय मनुष्य के रक्तचाप पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो रक्तचाप बढ़ जाता है। सोते समय रक्तचाप पर क्या प्रभाव पड़ता है? ये आप लोग कमेंट करके बताएंगे। अगला क्वेश्चन हमारा, दर्पण को चमक देने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर नाइट्रेट का। किसका? सिल्वर नाइट्रेट का। अगला क्वेश्चन हमारा, रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। किस पर? संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। नेक्स्ट है, तारों व सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया है। क्या है? नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया। अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण जेनेटिक कोड का पता किसने लगाया? करेक्ट आंसर होगा हरगोविंद खुराना ने। किसने? हरगोविंद खुराना ने। आगे बढ़ेंगे हम लोग। डीएनए का डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया? तो वाटसन ने दिया। किसने? वाटसन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाढ़ी बनाने के लिए कौन सा दर्पण काम में लाया जाता है? तो अवतल दर्पण है। अब यहाँ पे दो क्वेश्चन आप लोगों को कमेंट करने हैं, कैसे भी सर्च करके, ताकि कंफ्यूजन आप लोगों का होगा वो खत्म हो सके। निकट दृष्टि दोष में कौन से लेंस का प्रयोग होता है और दूर दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग होता है, ये दोनों आप लोग दोस्तों कमेंट करके बताएंगे। और कमेंट जरूर कीजिए, जुड़ने का प्रयास कीजिए। दोबारा आप लोगों को मौका मिल चुका है UP Police Constable में, जो कमियां हुई थी उनको आप लोग पूरी तरह से सुधार लीजिए। मैं ये बात बार बार बोलता हूँ, ऐसी प्रिपरेशन आप ना करिए, किसी भी वीडियोस को देखिए, एक मिनट दो मिनट देखिए, स्किप कर दिया, किसी को देखिए बस उसी को देख रहे हैं, पॉलिटी पकड़ें, पॉलिटी को पकड़ें। आप अपने सभी पाठ्यक्रम को अच्छे खासे ढंग से प्रिपेयर करने का प्रयास करें। अगला क्वेश्चन है हमारा, दो क्वेश्चन एक साथ लगा हुआ है, ध्यान दीजिएगा। वॉशिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम कार्बोनेट होता है। वह साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो सोडियम क्लोराइड होता है। ध्यान रखेंगे आप लोग, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, पन्नालाल घोष का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? करेक्ट आंसर होगा बांसुरी से। ये आपका एवरग्रीन टॉपिक है, एक सीट हमारी लगी रहती है, कोई ऑप्शन कोई विकल्प की आवश्यकता नहीं कि एक घंटे में आप इसको प्रिपेयर करें, बस इतना सीट आप एक मिनट में रिवाइज कर ले, यहाँ से कोई भी क्वेश्चन बनेगा ना ही आपका मिस होगा ना ही गलत होगा। तो क्वेश्चन क्या आया हुआ था, पन्नालाल घोष का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? करेक्ट आंसर होगा बांसुरी से। इंपॉर्टेंट पॉइंट में चले जहाँ से सारे क्वेश्चन आपके कलेक्ट हो जाएंगे। पहला पॉइंट क्या है दोस्तों, जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा खा, गुदई महाराज, सफात खान, चारों के चारों मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो कि तबला वादक हैं।
फिर है पंडित रविशंकर, बिलायन खां, निखिल बनर्जी, तीनों के तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि सितार वादक हैं। हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष और रोनू मजूमदार, तीनों के तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट बांसुरी वादक हैं। अमजद अली खां, अलाउद्दीन खां और अली अकबर खां, तीनों के तीनों मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि सरोद वादक हैं। एक ही नाम ध्यान रखिए उस्ताद बिस्मिल्लाह खान जो कि सहनाई वादक हैं। एक ही नाम ध्यान रखिए शिव कुमार शर्मा जो कि संतूर वादक हैं। एक ही नाम ध्यान रखिए गजानन राव जोशी जो कि चिकारा वादक हैं। एक ही नाम ध्यान रखिए तोताराम शर्मा जो कि पखावत से संबंधित हैं। एक ही नाम ध्यान रखिए यू कृष्णन जो कि मैंडोलिन वादक हैं। और एक ही नाम ध्यान रखिए दोस्तों अन्नपूर्णा देवी, क्या अन्नपूर्णा देवी जो कि सुरबहार से संबंधित है। आप इस सीट को हमारे प्रिपेयर कर ले, कोई भी क्वेश्चन यहाँ से बनेगा और बराबर बनता है, आप लोग जानते हैं एवरग्रीन टॉपिक है आप लोगों का, कोई भी क्वेश्चन यहाँ से आपका मिस होने वाला नहीं है। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, प्रसिद्ध कुश्ती खिलाड़ी रवि कुमार दहिया का संबंध भारत के किस राज्य से है? तो हरियाणा से। कहाँ से? हरियाणा से। जो खेल खिलाड़ी यानी कौन से खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है, यहाँ पे किस राज्य से आते हैं, ये भी हमने कवर कर लिया। एक सीट यहाँ पे हमने रख दी है। अगर आप इसको अच्छे खासे ढंग से प्रिपेयर कर लेते हैं तो यहाँ से जो भी क्वेश्चन बनेंगे ना आपके मिस होंगे और ना ही गलत होंगे। तो चलिए दोस्तों सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम लोग यहाँ पे कवर करना शुरू करते हैं। ध्यान देंगे आप लोग। पहला क्या है दोस्तों, शेफाली वर्मा जो कि हरियाणा से आती हैं, ये क्रिकेटर हैं। नेक्स्ट है मैरी कॉम जो कि मणिपुर से आती हैं, मुक्केबाज की खिलाड़ी हैं। लियोनेल मेसी अर्जेंटीना से आते हैं, फुटबॉल के खिलाड़ी हैं। मीराबाई चानू मणिपुर से आते हैं, भारोत्तोलन के खिलाड़ी हैं। हरमनप्रीत सिंह अमृत सिंह से कहाँ से, अमृतसर से आते हैं, ये हॉकी के खिलाड़ी हैं। पीवी सिंधु हैदराबाद से आती हैं, बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट है क्रिस्टियानो रोनाल्डो, नाम आप सबका जानते हैं, केवल याद रखना है कि किस स्टेट से और कहाँ किस कंट्री से आते हैं और कौन सा खेल ये खेलते हैं। तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो जो कि पुर्तगाल से आते हैं, फुटबॉल के खिलाड़ी हैं। संदीप कुमार हरियाणा से आते हैं, रेस वॉकर हैं। सारे आपके जीडी में पूछे गए हैं, बार बार यहीं से रिपीट हुए, यहीं से क्वेश्चन बनते रहे हैं। नीरज चोपड़ा हरियाणा से आते हैं, भाला फेंक यानी जेवलिन थ्रो के खिलाड़ी हैं। नीरज चोपड़ा आप लोग जानते हैं, भारत में इन्हें गोल्डन बॉय के नाम से जाना जाता है। साक्षी मलिक हरियाणा से आती हैं, कुश्ती की खिलाड़ी हैं। अभिनव बिंद्रा उत्तराखंड से आते हैं, शूटिंग के हैं। रवि कुमार दहिया हरियाणा से आते हैं, कुश्ती के खिलाड़ी हैं। राफेल नडाल स्पेन से आते हैं, टेनिस के खिलाड़ी हैं। साइना नेहवाल हरियाणा से आती है, बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं। सानिया मिर्जा हैदराबाद से आती है, टेनिस की खिलाड़ी हैं। पीटी उषा केरल से आती हैं, दौड़ की खिलाड़ी। दीपिका पल्लिकल चेन्नई से आती हैं, स्क्वैश की खिलाड़ी हैं। अरुणा मिश्रा झारखंड से आते हैं, मुक्केबाज की खिलाड़ी हैं। विकास कृष्ण यादव हरियाणा से आते हैं, बॉक्सिंग के हैं। विश्वनाथ आनंद तमिलनाडु से आते हैं, शतरंज के हैं। और दीपिका कुमारी झारखंड से आती है, तीरंदाजी की खिलाड़ी हैं। इस सेट को आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। कम से कम समय में हम आपके पाठ्यक्रम को पूरी तरह से कवर करवाने का प्रयास कर रहे हैं। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर हमारा लगा हुआ है। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन क्या है दोस्तों, थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से। अब कौन से खेल दोस्तों में कौन से कप या ट्रॉफियां दी जाती हैं वो यहाँ पे आपका कवर कर लिया गया है। अगर आप हमारी सीट को कवर कर लेते हैं तो यहाँ से दोस्तों आपके जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना ही मिस होंगे और ना ही गलत होंगे। एक साथ हम सारा दोस्तों उठा के रख देते हैं। क्वेश्चन रखा गया थॉमस कप किस खेल से संबंधित है, करेक्ट आंसर हुआ बैडमिंटन से। अब चलिए इस सीट को आप लोग अच्छे खासे ढंग से प्रिपेयर कर लीजिए। पहला दोस्तों हॉकी खेल से संबंधित कप, तो आगा खां कप है most important, Dhyanchand trophy, Maharaja Ranjit Singh cup, Nehru cup, Azlan Shah cup, Beighton cup और इंदिरा गोल्ड कप। ये इतना यहाँ से प्रिपेयर रखेंगे। ये इतने कप हैं दोस्तों जो कि हॉकी खेल में दिए जाते हैं। गोल्फ से संबंधित कप देखेंगे तो वाकर कप हो जाएगा, राइडर कप हो जाएगा, कनाडा कप हो जाएगा व सर्किट कप हो जाएगा, जो कि गोल्फ खेल में दिए जाते हैं। टेबल टेनिस देखेंगे तो डेविस कप मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया ओपन सुने होंगे, अमेरिकी open, Wimbledon open, French open, ये सारे टेनिस प्रतियोगिता में दिए जाते हैं। क्रिकेट से संबंधित आप लोग जानते ही होंगे, विजय हजारे ट्रॉफी भी ध्यान रख लीजिए, Ranji trophy, Syed Mushtaq Ali trophy most important, ये सारे क्रिकेट से संबंधित कप हैं जो कि दिए जाते हैं। फुटबॉल से संबंधित Durand cup most important, Santosh trophy most important, Rovers cup most important, Asia cup most important, Merdeka cup most important, federation cup, best cup, ये सारे हैं दोस्तों जो कि फुटबॉल से संबंधित कप हैं, पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। लास्ट है दोस्तों ये और देखेंगे पोलो से संबंधित cup, classic cup, Sudan cup, Ezra cup, Radha Mohan Singh cup और फेडरेशन कप, ये पोलो में दिए जाते हैं। लास्ट है दोस्तों बैडमिंटन से देखेंगे तो थॉमस कप है। क्या थॉमस कप है जो कि हमारा क्वेश्चन था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। तो थॉमस कप बैडमिंटन में दिया जाता है। इस सीट को आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रखेंगे। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा नेक्स्ट, नाथुला दर्रा भारत के किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा सिक्किम में। कहाँ पे? सिक्किम में स्थित है। ज्योग्राफी जो दर्रों से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक है, आपके एग्जाम में बराबर यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। तो जितने भी दोस्तों अब हम लोगों ने क्वेश्चन देखे हैं उनके आंसर दे लिए हैं। अब जितने भी दर्रों से संबंधित क्वेश्चन बनते हैं पूछे जाते हैं, चाहे उत्तर भारत के हो दक्षिण भारत के हो, सभी को यहाँ पे पूरी तरह से कवर किया गया है। ध्यान देंगे आप लोग, इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा एक तरफ दिया गया है भारत के प्रमुख दर्रे, दूसरी तरफ राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की कहाँ पे उनकी स्थिति है, यानी कि कहाँ पे स्थित है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों रोहतांग दर्रा और शिपकिला दर्रा दोनों एक साथ देखिए, क्योंकि दोनों के दोनों हिमाचल प्रदेश में स्थित हैं। अब कैसे भी करें, कोई ट्रिक लगाएं या बार बार रट्टा मारें, कुछ भी करें, क्वेश्चंस को याद रखने होंगे। एक एक क्वेश्चन की कीमत आप लोग जानते हैं और आप समझ भी गए हैं एक बार एग्जाम देकर इसको। क्वेश्चंस दोस्तों एक एक की कीमत बहुत ज़्यादा होती है, आप लोग जानते हैं। अब अगर आपका एग्जाम में दोबारा बैठने का मौका मिल रहा है तो आप पूरी गंभीरता के साथ प्रिपरेशन को लेने का प्रयास कीजिए। बनिहाल दर्रा कहाँ पे स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। जेलेपला दर्रा और नाथुला दर्रा दोनों एक साथ देखिए, क्योंकि दोनों को दोनों सिक्किम में स्थित है। कहाँ पे? सिक्किम में स्थित है। आगे बढ़ते हैं हम लोग।
लिपुलेख दर्रा आपका उत्तराखंड में स्थित है, भोरघाट दर्रा महाराष्ट्र में स्थित है, पालघाट दर्रा केरल में स्थित है, जोजिला दर्रा लद्दाख में स्थित है, डाफला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, नीति दर्रा उत्तराखंड में स्थित है। कहाँ पे? उत्तराखंड में स्थित है। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। और जितने लोग दोस्तों पीडीएफ लिए हैं और लेते जा रहे हैं या ले रहे हैं, पूरी तरह से मैं तो कहना चाहूँगा दोस्तों कि आप लोग इनका प्रिंट आउट निकलवा ही लीजिए सभी लोग, और अंडरलाइन लगा के स्टडी कीजिए। प्रिंट आउट निकलवाने के बाद में पंच मारिए और अंडरलाइन लगा के स्टडी कीजिए, पुनः एक बार रिवीजन जरूर कीजिए। अगर आप इतना कर लेते हैं तो कम से कम समय में बिना इधर उधर भटके आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छे खासे ढंग से कंप्लीट हो जाती है। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान के किस भाग में मूल अधिकारों का वर्णन है? करेक्ट आंसर होगा भाग तीन में। ट्रेंडिंग आप लोग जानते हैं मूल अधिकार आपका फेवरेट टॉपिक है। यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों ऐसा हो नहीं सकता कि एग्जाम में ना ही आए। तो बिल्कुल दोस्तों जितने भी क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं आपके मूल अधिकार से, सभी क्वेश्चन को यहाँ पे पूरी तरह से कवर किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा, ध्यान से देखिएगा आप लोग। यही नहीं दोस्तों, मैं कहता हूँ आर्टिकल वन से लेकर फिफ्टी वन ए तक आप लोग पूरी तरह से रट डालिए, एक एक क्वेश्चन की कीमत आप लोग जानते हैं। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का वर्णन संविधान के अनुच्छेद 12 से 35 तक है, जो कि संविधान का भाग तीन है। एक एक सेंटेंस से कई क्वेश्चन निकलते हैं जो कि आपके एग्जाम में बराबर पूछे जाते हैं। दूसरा पॉइंट हमारा, प्रारंभ में मूल अधिकारों की संख्या सात थी, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटाकर एक विधिक अधिकार यानी कि एक कानूनी अधिकार बना दिया गया और अनुच्छेद 300 का में जोड़ दिया गया। तब से वर्तमान में टोटल मूल अधिकारों की संख्या छः है। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। तो प्रारंभ में सात थे हम लोग जानते हैं, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978, जब चौवालीसवां नाम लीजिए 1978 आना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था चौवालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? 1978 में। इसलिए वो सारे पॉइंट हम दोस्तों पूरी तरह से कवर करते हैं जहां जहां से क्वेश्चन बनते हैं। तो चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार से हटाकर एक विधिक अधिकार यानी कि एक कानूनी अधिकार बना दिया गया। ये भी बार बार पूछा था वर्तमान में संपत्ति का अधिकार कैसा अधिकार है, तो एक विधिक अधिकार है यानी कि एक कानूनी अधिकार है और इसे अब अनुच्छेद तीन सौ का में जोड़ दिया गया है। तो वर्तमान में टो, टोटल कितने मूल अधिकार हैं? छह मूल अधिकार हैं। अब डायरेक्टली उन छह मूल अधिकारों को आप लोग देखिए, पुनः जितने ट्रेंड से क्वेश्चन और बनते हैं यहाँ से उनको आप लोग दोस्तों कवर कीजिएगा। पहला क्या है हमारा, समानता का अधिकार, जिसका वर्णन अनुच्छेद चौदह से लेकर अट्ठारह तक है। नेक्स्ट है स्वतंत्रता का अधिकार, जिसका वर्णन अनुच्छेद उन्नीस से बाईस तक है। फिर है शोषण के विरुद्ध अधिकार, जिसका वर्णन अनुच्छेद तेईस व चौबीस में है। अगला है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जिसका वर्णन अनुच्छेद पच्चीस से लेकर अट्ठाईस तक है। फिर है संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, जिसका वर्णन संविधान में अनुच्छेद उनतीस से लेकर तीस तक है। इकतीस यहाँ पे खाली है। क्यों खाली है? क्योंकि प्रारंभ में संपत्ति का अधिकार इसी में था, जिसे मूल अधिकार से हटाकर एक विधिक अधिकार यानी कि एक कानूनी अधिकार बना दिया गया और अनुच्छेद तीन सौ का में जोड़ दिया गया। और लास्ट है हमारा छठा मूल अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि अनुच्छेद बत्तीस में है। किसमें है? बत्तीस में है। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे, डायरेक्टली यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। अब आगे चलिए, हर आर्टिकल को यहाँ पे हम लोग प्रिपेयर करेंगे, जहां जहां से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ध्यान देंगे।
पहला पॉइंट है हमारा, विधि के समक्ष समानता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद चौदह में है। किसमें है? अनुच्छेद चौदह में है। अगला है अनुच्छेद पंद्रह का संबंध किससे है? तो धर्म, मूलवंश, जात, लिंग या जन्मस्थान के प्रतिषेध से। अब एक बात और ध्यान देंगे, दो तरह से हमने क्वेश्चन रखा है। पहले क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट रख के आर्टिकल को आंसर बना दिया है, यानी दो तरह से यहाँ से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। एक आपका पूछा जाता है, आपके क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट दिया आएगा कि विधि के समक्ष समानता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में है, और आपके ऑप्शन यानी विकल्प में आर्टिकल दिए जाएंगे, आपको आंसर देने होते हैं। और कभी-कभी आपके क्वेश्चन में ही आर्टिकल दे दिया जाता है, जैसे कि दूसरा हमारा पॉइंट है अनुच्छेद पंद्रह का संबंध किससे है, और आपके ऑप्शन यानी विकल्प में कॉन्सेप्ट दिया जाता है और आपको आंसर देने होते हैं। तो दोनों तरह से यहाँ पे क्वेश्चन को प्रिपेयर किया गया है, सब कुछ आपके पीडीएफ में पूरी तरह से मेंशन किया हुआ है। तो अनुच्छेद पंद्रह का संबंध किससे है? धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग या जन्मस्थान के प्रतिषेध से। अनुच्छेद सोलह का संबंध बताना है तो लोक नियोजन के विषयों में अवसर की समानता, या आप कह सकते हैं सरकारी पद प्राप्ति के समान अवसर। अगला पॉइंट है अनुच्छेद सत्रह का संबंध किससे है? हाईलाइटेड है, आप लोग जानते हैं, अस्पृश्यता के अंत का प्रावधान किया गया है। वह अनुच्छेद अट्ठारह में उपाधियों के अंत का प्रावधान किया गया है। अनुच्छेद उन्नीस देखेंगे, इसका संबंध है दोस्तों विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से। किससे? विचार एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से। अनुच्छेद बीस की बात की जाए तो अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद इक्कीस, इसका संबंध है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण से। पूरी तरह से इसको रट डालिएगा, इसमें एक भी आर्टिकल नहीं छूटा जो जीडी का हुआ अभी, और आप प्रीवियस ईयर एग्जाम्स को उठाकर देख सकते हैं। नेक्स्ट है अनुच्छेद इक्कीस का, इसमें प्रावधान किया गया है छह से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान, इसी में ध्यान रखिएगा। इक्कीस का में थोड़ा सा बात करते हैं दोस्तों। बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा सरदार स्वर्ण सिंह समिति की संस्तुतियों के आधार पर संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था। उस समय उनकी संख्या दस थी, लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा एक मूल कर्तव्य बढ़ा दिया गया। तब से टोटल मूल कर्तव्यों की संख्या ग्यारह हुई। कौन सी बढ़ा गया? छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा दिलाना उनके माता पिता का कर्तव्य होगा, यह मूल कर्तव्य में रखा गया छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा। मूल कर्तव्य आप लोग जानते हैं रूस से लिया गया, पूर्व सोवियत संघ से, जिस कारण संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए व भाग चार ए में है। और फिर उसी मूल कर्तव्य को उठाकर यहाँ पे मूल अधिकार बनाया गया, आर्टिकल इक्कीस में डाला गया, जो हम लोग देख रहे हैं, जिसमें प्रावधान किया गया छः से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को शिक्षा दिलाना उनका अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान। यानी कि यहाँ पे दोस्तों वो अधिकार बना दिया गया कि छः से चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान यानी अधिकार दिया गया। तो ध्यान रखेंगे छियासी संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा लाया गया था। क्वेश्चन डायरेक्टली भी यहाँ से पूछ लिया जाता है, कैसे भी घुमा के कि छियासीवां संविधान संशोधन का संबंध किससे है, तो शिक्षा से है। ऐसा भी क्वेश्चन बराबर बनता है, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल में पूछा भी गया है। अगला पॉइंट क्या है, अनुच्छेद तेईस का संबंध किससे है, तो मानव दुर्व्यापार एवं बलात्श्रम के प्रतिषेध से संबंधित है। थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे हम लोग।
पॉइंट क्या है दोस्तों हमारा, अनुच्छेद 24 देखेंगे तो कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध किया गया है। अनुच्छेद 29 की बात की जाए तो अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण से बार बार पूछा जाता है। उनतीस तीस हम लोग देख चुके हैं। संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार जो कि अल्पसंख्यकों के हितों से जुड़ा हुआ है। अनुच्छेद बत्तीस हमारा छठा मौलिक अधिकार है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अब एक पॉइंट और देख लीजिए ताकि ये टॉपिक आपका क्लियर हो जाए। दोस्तों चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 ने यह स्पष्ट किया कि राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान अनुच्छेद 20 जिसमें प्रावधान है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, और अनुच्छेद 21 जिनमें जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की सुरक्षा को निलंबित नहीं किया जा सकता। ये भी बार बार पूछा था, हम लोग जानते हैं ये कौन से मूल अधिकार हैं जो कि आपातकाल के दौरान भी दोस्तों खत्म नहीं होते हैं, समाप्त नहीं होते, तो अनुच्छेद 20 और 21 है, पूरी तरह से समझ लीजिएगा। लास्ट पॉइंट है, भारतीय संविधान में वर्णित मूल अधिकार यूएसए के संविधान से लिया गया है। इस पॉइंट से भी आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। दोस्तों बाकी जो आपका वैकेंसी चल रही है सीजीएल आप लोग जानते हैं, आरपीएफ निकला हुआ है, CPO, Bihar SSC, Bihar police constable व रेलवे की जो चल रही है। एक अच्छी प्रिपरेशन चाहती है, एक अच्छी फाइट करना चाहते हैं तो आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जरूर जुड़ें। अगला क्वेश्चन है हमारा, मांडू महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जाता है? करेक्ट आंसर का मध्य प्रदेश में। कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन आ गया, एवरग्रीन टॉपिक ये भी है आप लोगों का। क्वेश्चन क्या है, मांडू महोत्सव किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो मध्य प्रदेश में। कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। अब जितने भी भारत के प्रमुख मेले, उत्सव, त्यौहार हैं, लोक नृत्य हैं, सबकी सीट हमारी यहाँ पे दोस्तों ये एक सीट लगी हुई है और इसी में सब कुछ कवर किया हुआ है। अगर आप इसको पूरी तरह से प्रिपेयर कर लेते हैं तो यहाँ से आपके कोई क्वेश्चन ना ही मिस होंगे ना ही गलत होंगे, यहीं से क्वेश्चन बनता रहेगा, रिपीट होता रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा भारत के प्रमुख मेले, उत्सव व त्यौहार। शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले ओणम उत्सव जो कि केरल में मनाया जाता है। फिर है जगन्नाथपुरी रथ यात्रा महोत्सव जो कि ओडिशा में मनाया जाता है। वांगला महोत्सव मेघालय में मनाया जाता है। हार्नबिल महोत्सव मोस्ट इंपॉर्टेंट नागालैंड में मनाया जाता है। लोसर महोत्सव लद्दाख में मनाया जाता है। गणगौर महोत्सव राजस्थान में मनाया जाता है। हरेला पर्व उत्तराखंड में मनाया जाता है। जल्लीकट्टू त्यौहार तमिलनाडु में मनाया जाता है। सांग महोत्सव हरियाणा में मनाया जाता है। संगई महोत्सव मणिपुर में मनाया जाता है। उगादि पर्व और कंबाला उत्सव कर्नाटक में मनाया जाता है। बिहुला महोत्सव बिहार में मनाया जाता है। फलेमिंगो त्यौहार आंध्र प्रदेश में मनाया जाता है। अंबुबाची त्यौहार असम में मनाया जाता है। त्रिशूर पूरम उत्सव केरल में मनाया जाता है। नववर्ष पुथांडु त्यौहार तमिलनाडु में मनाया जाता है। मांडू महोत्सव जो हमारा क्वेश्चन था मध्य प्रदेश में मनाया जाता है। बिहू मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि असम में मनाया जाता है। ये पहला प्रयागराज था। दूसरा देख लीजिए, पूरी तरह से कलेक्ट हो जाए। पहला है रासलीला, नौटंकी और चरकुला, तीनों के तीनों उत्तर प्रदेश के हैं, ये लोक नृत्य है आपका। राउफ और दमालू जम्मू कश्मीर का है। घूमर कालबेलिया राजस्थान का है। गिद्धा, भांगड़ा, धमाल और वैसाखी पंजाब के हैं। गरबा डांडिया गुजरात का है। यक्षगान कर्नाटक का है। लाई हरोबा मणिपुर का है। बाउल जात्रा पश्चिम बंगाल का है। बिहू नट पूजा असम का है। रावत नाच और सुआ नाच कर्मा व सैला छत्तीसगढ़ के हैं। और लास्ट क्या दोस्तों, गढ़वाली और कुमायूं ये उत्तराखंड का है। इस सीट को आप प्रिपेयर कर लेते हैं।
तो आपको भारत के प्रमुख मेले, उत्सव, त्यौहार व लोक नृत्य पूरी तरह से आपके कवर हो जाते हैं। पीडीएफ के लिए व्हाट्सअप नंबर हमारा लगा हुआ है। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा नेक्स्ट, नासिक किस नदी के तट पर स्थित शहर है? करेक्ट आंसर होगा गोदावरी। आप लोग जानते हैं गोदावरी दक्षिण भारत या प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी भी है। नासिक इसी नदी के तट पर स्थित है और इस नदी को बूढ़ी गंगा या वृद्ध गंगा के नाम से भी जाना जाता है। तो टॉपिक क्या है दोस्तों? नदियों के किनारे बसे शहर। आप जानते हैं आपका फेवरेट टॉपिक है। यहाँ से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं इस सेट में सब कुछ कवर किया हुआ है। अगर हम आप हमारी इस सेट को कवर कर लेते हैं तो ये भी दोस्तों टॉपिक आप लोगों का यहीं पे पूरी तरह से कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, नासिक किस नदी के तट पर स्थित शहर है? करेक्ट आंसर हुआ गोदावरी। अब एक तरफ दिया गया है नदी तट पर बसे भारत के प्रमुख शहर, दूसरी तरफ नदी। जितने भी लोग पीडीएफ ले रहे हैं दोस्तों, हम कहेंगे आप पूरी तरह से इनका प्रिंट आउट निकलवाइए, पंच कीजिए, अंडरलाइन लगा के स्टडी कीजिए। आप जानते हैं कि एक सीट पर कितने लोग फाइट करते हैं, तो एग्जाम को गंभीरता से लेने का प्रयास कीजिए। इतने एग्जाम इंतजार के बाद में वैकेंसी आपकी चल रही है, अब इसको ऐसे ही हाथ से न जाने दें, दोबारा आपको बैठने का मौका भी मिल चुका है। पहला क्या है दोस्तों पॉइंट, गोरखपुर जो कि राप्ती नदी के तट पर स्थित है, जबलपुर नर्मदा नदी के तट पर स्थित है, सूरत ताप्ती नदी के तट पर स्थित है, अहमदाबाद साबरमती नदी के तट पर स्थित है, हैदराबाद मूसी नदी के तट पर स्थित है। आगे बढ़ते हम लोग। अगला पॉइंट हमारा नासिक, जो हमारा क्वेश्चन था, गोदावरी नदी के तट पर स्थित है, कोटा चंबल नदी के तट पर स्थित है, लुधियाना सतलज नदी के तट पर स्थित है, लखनऊ गोमती नदी के तट पर स्थित है, उज्जैन क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है, आगरा यमुना नदी के तट पर स्थित है, वहाँ कटक महानदी के तट पर स्थित है। इसको पूरी तरह से दोस्तों आप लोग प्रिपेयर रखेंगे। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, महात्मा बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया? करेक्ट आंसर होगा सारनाथ में। कहाँ पे? सारनाथ में। बौद्ध धर्म आपका फेवरेट टॉपिक है। जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट यहाँ से बनते हैं दोस्तों सब आपका कलेक्शन किया गया है, एक सीट में कवर कर लिया गया है। अगर आप हमारी इस सीट को कवर कर लेते हैं तो बौद्ध धर्म से कोई भी क्वेश्चन आपके मिस होने वाले नहीं हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग। इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा, पहला पॉइंट है गौतम बुद्ध का जन्म कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट है गौतम बुद्ध के बचपन का नाम सिद्धार्थ था। सब कुछ आपका कलेक्शन है दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट है उनतीस वर्ष की अवस्था में इन्होंने गृह त्याग दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। क्या? महाभिनिष्क्रमण, पूरी तरह से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया, जिसे धर्मचक्र परिवर्तन कहा जाता है। सब कुछ कलेक्शन है पूरी ईमानदारी के साथ दोस्तों, इनको आप लोग रिवाइज कीजिएगा ताकि कोई भी क्वेश्चन आपके मिस ना हो। नेक्स्ट है महात्मा बुद्ध ने मल्ल गणराज्य की राजधानी कुशीनारा में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में शरीर त्याग दिया, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। तो महाभिनिष्क्रमण, महा-, महापरिनिर्वाण दोनों को आप लोग ध्यान रखेंगे, यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इन्होंने जो गृह त्याग किया उसे महाभिनिष्क्रमण का क्या कहा जाता है और जो शरीर त्याग किया इसे महापरिनिर्वाण कहा जाता है। अब बौद्ध धर्म की चारों महासंगीतियां देख लीजिए, पूरी तरह से कलेक्शन किया हुआ है। पॉइंट हमारा बौद्ध धर्म की चार महासंगीतियों का आयोजन।
प्रथम है दोस्तों, प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में राजगृह में अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ था। नेक्स्ट है द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में वैशाली में कालाशोक के शासनकाल में हुआ था। अगला है तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दो सौ सैंतालीस ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र में अशोक के शासनकाल में हुआ था, बार बार पूछा जाता है। और चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन ईसा की प्रथम शताब्दी में कुंडल वन में कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। अब कैसे भी करें, टिक लगाएं, रट्टा मारें, कुछ भी करें, क्वेश्चंस को आप लोगों को याद रखने होंगे। चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा स्वामी विवेकानंद ने। क्वेश्चन कहाँ से आया? प्रमुख समाज सुधारक, आपका फेवरेट टॉपिक, जितने भी यहाँ से आर्य समाज, ब्रह्म समाज दोस्तों, सत्य शोधक समाज, आपका फॉरवर्ड ब्लॉक, आपका दोस्तों बहुत सारे आप जानते हैं तत्वबोधिनी सभा हो गया, आपका प्रार्थना समाज हो गया, जितने भी प्रमुख समाज सुधार से क्वेश्चन बनते हैं सबको यहाँ पे कलेक्शन कर लिया गया है, स्थापना वर्ष भी डाल दिया गया है ताकि कोई भी दोस्तों आपका टॉपिक यहाँ से, कोई भी क्वेश्चन आपका यहाँ से मिस ना हो। सब कुछ आपका कलेक्शन है। अगर आप इस सीट को हमारे कवर कर लेते हैं तो यहाँ से आपके कोई क्वेश्चन एग्जाम में मिस होने वाले नहीं हैं। तो क्वेश्चन क्या रखा गया है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? करेक्ट आंसर हुआ स्वामी विवेकानंद ने। अब ध्यान दीजिएगा, पहले दिया गया संगठन के नाम, फिर संस्थापक के नाम, लास्ट में स्थापना वर्ष भी डाल दिया गया है ताकि ये टॉपिक आप लोगों का यहीं पे पूरी तरह से कंप्लीट हो सके। तो शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले आत्मीय सभा, संस्थापक राजा राम मोहन राय हैं, इन्होंने 1815 ईस्वी में आत्मीय सभा की स्थापना की थी। अगला है ब्रह्म समाज, मोस्ट इंपॉर्टेंट, संस्थापक इनके भी राजा राम मोहन राय हैं, इन्होंने 1828 ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। फिर है तत्वबोधिनी सभा, इनके संस्थापक देवेंद्रनाथ टैगोर हैं, इन्होंने अठारह सौ उनतालीस ईस्वी में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी। स्थापना वर्ष भी जरूर ध्यान रखेंगे, संस्थापक भी जरूर, डायरेक्टली कभी संस्थापक पूछा जाता है, कभी स्थापना पूछी जाती है। अगला क्या है दोस्तों हमारा, तत्वबोधिनी सभा, देवेंद्रनाथ टैगोर इनके संस्थापक हैं, अठारह सौ उनतालीस में इन्होंने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की थी। नेक्स्ट है प्रार्थना समाज, क्या प्रार्थना समाज मोस्ट इंपॉर्टेंट, डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग इनके संस्थापक हैं, इन्होंने अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में प्रार्थना समाज की स्थापना की थी। नेक्स्ट है आर्य समाज, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्वामी दयानंद सरस्वती इनके संस्थापक हैं, इन्होंने अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में आर्य समाज की स्थापना की थी। रामकृष्ण मिशन संस्थापक स्वामी विवेकानंद हैं, इनके आध्यात्मिक गुरु थे दोस्तों रामकृष्ण परमहंस, उन्हीं के नाम से इन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी अठारह सौ सत्तानवे में। नेक्स्ट है सत्यशोधक समाज, संस्थापक ज्योतिबा फूले हैं, इन्होंने अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। अगला है फॉरवर्ड ब्लॉक, संस्थापक सुभाष चंद्र बोस हैं, इन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में फॉरवर्ड ब्लॉक पार्टी की स्थापना की थी। अगला है स्वराज पार्टी, संस्थापक मोतीलाल नेहरू हैं, इन्होंने उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में दोस्तों, सॉरी दोस्तों उन्नीस सौ तेईस ईस्वी में स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। अगला है home rule league, most important, Annie Besant व तिलक इनके संस्थापक हैं, उन्नीस सौ सोलह में इन्होंने होम रूल लीग की स्थापना की थी, बार बार पूछा जाता है।
भारत संघ के संस्थापक सूर्यनारायण बनर्जी हैं, इन्होंने अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में भारत संघ की स्थापना की थी। अगला है मुस्लिम लीग, संस्थापक आगा खान सलीमुल्ला खां है, इन्होंने 1906 ईस्वी में मुस्लिम लीग की स्थापना की थी। बार बार पूछा था वनडे एग्जाम में, आप लोग जानते हैं मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी। नेक्स्ट है खिलाफत आंदोलन, संस्थापक अली बंधु हैं, इन्होंने 1919 ईस्वी में खिलाफत आंदोलन की स्थापना की थी। लास्ट है आदि ब्रह्म समाज, संस्थापक देवेंद्रनाथ टैगोर हैं, इन्होंने अठारह ईस्वी में आदि ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। ये भी टॉपिक आप लोगों का कंप्लीट हो गया है, पूरी तरह से आप लोग प्रिपेयर रखेंगे। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? करेक्ट आंसर होगा विज्ञान के क्षेत्र में। अब जो अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय लेवल पर पुरस्कार और सम्मान है, यहाँ से टॉपिक उठाया गया है। क्वेश्चन रखा गया कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? करेक्ट आंसर हुआ विज्ञान के क्षेत्र में। अब जितने भी क्वेश्चन बनते हैं पुरस्कार सम्मान से, चाहे राष्ट्रीय लेवल पे हो चाहे अंतर्राष्ट्रीय, सबको हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। आपका फेवरेट टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक है, क्वेश्चन यहाँ से बराबर बनते हैं, तो ध्यान दीजिएगा। हम लोग चलते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट की ओर। पहले है दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार एवं सम्मान और क्षेत्र। पहले अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे देखेंगे, फिर राष्ट्रीय लेवल पे देखेंगे। पहला क्या है दोस्तों, नोबेल पुरस्कार। आप लोग नाम सुने हैं। सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, नोबेल पुरस्कार टोटल छह क्षेत्रों में दिया जाता है। सबसे पहले ध्यान रखेंगे। अब कौन कौन से हैं? साहित्य है, चिकित्सा है, भौतिकी है, रसायन शास्त्र है एवं शांति का क्षेत्र है। कभी कभी क्वेश्चन को पलट दिया जाता है, निम्न में से किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता। ऐसे में अगर आप छह क्षेत्रों के नाम याद नहीं रखते तो ऐसे क्वेश्चन आप सॉल्व नहीं कर सकते, इसलिए छह क्षेत्रों के नाम जरूर ध्यान रखिएगा। कौन कौन से? साहित्य, चिकित्सा, भौतिकी, रसायन शास्त्र एवं शांति के क्षेत्र में। अगला है पुलित्जर पुरस्कार, जो कि पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। ऑस्कर पुरस्कार फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है। कलिंग पुरस्कार विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। कलिंग पुरस्कार हमारा हो चुका है, आप लोग जानते हैं, फेवरेट क्वेश्चन है। बुकर पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है, ग्रैमी पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है और महात्मा गांधी शांति पुरस्कार ये शांति के क्षेत्र में दिया जाता है। ये थे अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे। अब राष्ट्रीय लेवल पे हम लोग देखेंगे पुरस्कार एवं सम्मान क्षेत्र। सबसे पहले दादा साहब फाल्के पुरस्कार, जो कि फिल्म के क्षेत्र में दिया जाता है। किस क्षेत्र में? फिल्म के क्षेत्र में। अगला क्या है दोस्तों हमारा, ज्ञानपीठ पुरस्कार, सरस्वती सम्मान और व्यास सम्मान। तीनों के तीनों एक साथ ध्यान रखिएगा, थोड़ा सा टेक लगाने में आसानी होगी। तीनों के तीनों साहित्य के क्षेत्र में दिए जाते हैं। अगला द्रोणाचार्य पुरस्कार, जो कि खेल प्रशिक्षण के क्षेत्र में दिया जाता है। अर्जुन पुरस्कार खेल के क्षेत्र में दिया जाता है। धन्वंतरी पुरस्कार थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे तो आप पाएंगे कि ये चिकित्सा के क्षेत्र में दिया जाता है। गोविंद वल्लभ पंत पुरस्कार ये दोस्तों सर्वश्रेष्ठ सांसद को दिया जाता है। और चमेली देवी पुरस्कार पत्रकारिता के क्षेत्र में दिया जाता है। किस क्षेत्र में? पत्रकारिता के क्षेत्र में। दो और हैं बोरलाग पुरस्कार, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाइए। नॉर्मन बोरलाग कौन थे? विश्व में हरित क्रांति के जनक थे, तो वहां से कॉमन सेंस पाएंगे कि कृषि की पैदावार में उल्लेखनीय योगदान के लिए बोरलाग पुरस्कार दिया जाता है। लास्ट है कबीर पुरस्कार, जो कि सामाजिक सद्भाव के क्षेत्र में दिया जाता है। तो ये थे दोस्तों पुरस्कार व सम्मान से जितने भी क्वेश्चन बनते थे उन सभी को हम लोगों ने एक साथ कवर किए हैं। पीडीएफ के लिए व्हाट्सएप नंबर हमारा लगा हुआ है। चलते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन क्या है दोस्तों हमारा, जिसकी उपमा संभव ना हो वाक्यांश का एक शब्द क्या होगा? तो अनुपम होगा। क्वेश्चन कहाँ से आया? हिंदी से आया है, वाक्यांश के अनेक शब्द से। तो यहाँ पे जितने इंपॉर्टेंट दोस्तों आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं वाक्यांश के अनेक शब्द टॉपिक से, उनको एक साथ हम लोग कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा, एक तरफ दिया गया वाक्यांश के अनेक शब्द, दूसरी तरफ दिया गया एक शब्द। पहला, जिसके हाथ में चक्र है वाक्यांश का शब्द चक्रपाणि होगा। जिसके हाथ में वज्र है वाक्यांश का शब्द वज्रपाणि होगा। जिसके हाथ में बीड़ा है वाक्यांश का शब्द बीणा पाणि होगा। हिंदी के क्वेश्चन जब भी सॉल्व करेंगे दोस्तों वर्तनी मिस्टेक नहीं होना चाहिए, आप लोग पूरी तरह से फोकस रखेंगे। कम से कम वर्तनी के कारण हमारे क्वेश्चन एग्जाम में गलत ना हो। चारों ऑप्शन अच्छे से चेक करें, जो एग्जैक्ट लगे उस पर अपना आंसर दें। जो स्मरण के योग्य हो वाक्यांश का शब्द स्मरणीय होगा। आगे बढ़ते हम लोग। अगला क्या है दोस्तों, जिसके समान दूसरा ना हो वाक्यांश का शब्द अद्वितीय होगा। उपकार करने वाला वाक्यांश का शब्द उपकारी होगा। शिव का उपासक वाक्यांश का शब्द शैव होगा। विष्णु का उपासक वाक्यांश का शब्द वैष्णव होगा। बुद्ध का अनुयायी वाक्यांश का शब्द बौद्ध होगा। जो सब कुछ जानता है वाक्यांश का एक शब्द सर्वज्ञ होगा। जिसके हृदय में ममता नहीं है वाक्यांश का शब्द क्या होगा? निर्मम होगा। क्या होगा? निर्मम होगा। अगला क्या है दोस्तों हमारा, जिसे भय नहीं है वाक्यांश का शब्द निर्भय होगा। साहित्य से संबंधित वाक्यांश का शब्द साहित्यिक होगा। इतिहास से संबंधित वाक्यांश का शब्द ऐतिहासिक होगा। क्या होगा? ऐतिहासिक होगा। बढ़ते हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या रखा गया है दोस्तों, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? करेक्ट आंसर होगा नर्मदा नदी पर। किस नदी पर? नर्मदा। स्टेटिक्स से जीके से क्वेश्चन आया हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, जीके चाहे वो आपका हिस्ट्री से हो, पॉलिटी से हो, इकोनॉमी से हो, आपका ज्योग्राफी से हो, आपके जनरल साइंस से हो या विविध के चैप्टर से हो, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं, ट्रेंडिंग टॉपिक में रहते हैं दोस्तों और हाईलाइटेड हैं, इजी टू मॉडरेट जिनका ट्रेंड है, उन सभी प्रश्नों को हम लोग एक साथ कवर करेंगे। ध्यान देंगे आप लोग। चलते हम लोग पहले क्वेश्चन की ओर। क्या है दोस्तों, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? करेक्ट आंसर होगा महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है, भारत में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो वुलर झील है। नेक्स्ट, भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो सांभर झील है। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? डॉक्टर मोहन यादव हैं। अगला, त्रिपुरा के नए राज्यपाल कौन बने हैं? तो इंद्रसेना रेड्डी नल्लू हैं। नेक्स्ट है, भूकंप की तीव्रता मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो सीस्मोग्राफ है। एक पैमाना होता है, आप लोग जानते हैं, रिक्टर स्केल, यानी कि रिक्टर स्केल पैमाने पे सीस्मोग्राफ नामक यंत्र से भूकंप की तीव्रता की माप की जाती है। अगला, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? Football, most important. Deodhar trophy किस खेल से संबंधित है? क्रिकेट से है। नौटंकी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? उत्तर प्रदेश का। कहाँ का? उत्तर प्रदेश का। पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़ते हम लोग। घूमर किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो ये राजस्थान का। नेक्स्ट है, सम्राट अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? करेक्ट आंसर होगा दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। अगला, सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? वो मत्स्य पुराण है। गीत गोविंद के रचनाकार कौन है? जयदेव है। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति कौन करता है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा।
अगला है, संसद के संयुक्त अधिवेशन को कौन बुलाता है? तो राष्ट्रपति। दोस्तों, संसद के संयुक्त अधिवेशन को बुलाने का अधिकार या शक्तियां, संसद के संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करने का अधिकार या शक्तियां, और संसद का जो निचला सदन होता है यानी कि लोकसभा, इसको भंग करने का अधिकार या शक्तियां, ये तीनों राष्ट्रपति को प्राप्त हैं। लेकिन जब अध्यक्षता की बात होगी यानी कि संसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की जाती है, तो आपका करेक्ट आंसर लोकसभा अध्यक्ष होगा। अगला क्वेश्चन है, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा एडवर्ड जेनर ने। नेक्स्ट, किसान घाट किस महापुरुष का समाधि स्थल है? चौधरी चरण सिंह का। नेक्स्ट, लावड़ी किस राज्य का लोक नृत्य है? महाराष्ट्र का। किसान राष्ट्रीय किसान दिवस की स्थिति को मनाया जाता है? करेक्ट आंसर होगा तेईस दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है, ओडिशा के नए राज्यपाल कौन बने हैं? रघुवर दास हैं। नासिक किस नदी के तट पर स्थित शहर है? गोदावरी। केंद्र का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो महान न्यायवादी होता है। कौन? महान न्यायवादी। और लास्ट क्वेश्चन है यहाँ से हमारा, कोशिका की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर होगा रॉबर्ट हुक। कौन? Robert Hooke. तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें व चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.